Hello friends, welcome to AccountsPro tutorial. ये वीडियो में हम देखेंगे AccountsPro में जो भी हम डेटा एंट्री करते हैं, परचेस बिल, सेल बिल या कोई पार्टी का लेजर वगैरह, उसमें कई बार एडिटिंग होता है, डिलीशन होता है, तो बाद में उसको ट्रैक पर कर पाना मुश्किल रहता है कि ये किसने एडिट किया, किसने डिलीट किया। तो वो सारी चीज़ों को AccountsPro में हम कैसे ट्रैक करते हैं उसके बारे में देखेंगे। सबसे पहले हम एक केस लेते हैं कि कोई भी सेल्स बिल में हम कोई मॉडिफिकेशन करते हैं, वो मॉडिफिकेशन करने के बाद उसका रिपोर्ट हम कैसे जानेंगे कि ये कैसे एडिट हुआ, किसने किया। अभी मान लीजिए ये सेल्स में मैं जाता हूँ, एग्जांपल यहाँ पे सेल बिल नंबर मान लो कि 22 नंबर का बिल को मैंने सर्च किया, यहाँ पे एक बिल आ गया कृष्णा ऑटो पार्ट्स और एक मोबाइल ऐप का 1500 का बिल है। इसको मॉडिफाई करके मान लीजिए मैं बारह सौ रुपये करता हूँ। ये मैंने इसको बिल को सेव कर दिया, प्रिंट नो। अभी मान लीजिए कुछ दिनों बाद मुझे ऐसा ट्रैक करना है कि चलो ये चेंजेस कहाँ किसने कैसे किया, तो यहाँ पे एडमिन में एक रिपोर्ट मिलता है आपको, ट्रांजैक्शन audit log. यहाँ पे आप जाएंगे, आपको यहाँ पे डेट रेंज देना है कि कौन सी तारीख को एडिट हुआ था या पूरे मंथ का यहाँ पे डेटा दे दो आप। मान लो कि एग्जाम्पल में पंद्रह सात से वो जुलाई महीने का बिल था, इकतीस सात, ऐसे मैंने यहाँ पे क्राइटेरिया दे दिया। अभी यहाँ पे जितने भी बिल में मॉडिफिकेशन हुआ है यहाँ पे आप देख सकते हो एडिट बाय एडिट ऑन करके यहाँ पे रिमार्क्स आ गया। अभी जो बिल में हमने अभी चेंज किया था यहाँ पे कृष्णा ऑटो पार्ट्स, ये देखिए 20 तारीख का बिल था, 22 नंबर का बिल, 1200 का अमाउंट था, इक्कीस सात को ये क्रिएट हुआ था और ये बीस आठ को इसको मॉडिफाई किया गया। अभी 1200 का बिल हो गया, इसको अंदर जाके हम देखेंगे तो भी हमको यहाँ पे दिखेगा कि ये 1200 का हो गया। पर अभी हमें यहाँ पे ये जानना है कि एडिटिंग किसने किया और प्रीवियसली क्या अमाउंट था, बाद में क्या अमाउंट हुआ। तो यहाँ पे क्लिक रख के आपको F12 press करना है। यहाँ पे इंस्ट्रक्शन लिखा है press F12 for audit trail. अभी यहाँ पे आपने F12 किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उसका audit log आ गया। सबसे पहले जो रो है वहाँ पे लिखा है कि कौन से सेक्शन में चेंज हुआ, तो हेडर सेक्शन में चेंज हुआ। Type of change edit, amount में चेंज हुआ, पहले 1500 का था फिर 1200 का हो गया। कौन से यूजर ने किया, कौन से समय पे किया। उसके बाद ये तो पूरे बिल का अमाउंट है, पूरे बिल का अमाउंट 1500 में से 1200 हो गया। फिर आइटम का जो सेक्शन था वहाँ पे रेट वाले कॉलम में ये मोबाइल ऐप वाली जो आइटम थी 1500 में से 1200 की गई और नेट अमाउंट भी 1500 में से 1200 किया गया। तो आप मतलब समझ सकते हैं कि ये किसने चेंज किया और इसको आप ट्रैक कर सकते हैं। वैसे और एक बिल देखेंगे, जैसे ये 1600 का बिल है, F12 किया हमने तो यहाँ पे भी आ गया, पहले 1800 का था फिर वो 1600 का हो गया। तो इस तरह आप इसको इजीली ट्रैक कर सकते हैं। इसके अलावा मान लीजिए कोई आइटम्स अगर किसने डिलीट कर दी तो वो भी आप ट्रैक कर सकते हैं। मान लीजिए कि ये मैं यहाँ पे एक आइटम बनाता हूँ, ये हमने एक आइटम क्रिएट की, ये टेस्ट 11। अभी इसको मान लीजिए हम डिलीट कर देते हैं, ये डिलीट में गए, delete, confirm delete, yes, deleted successfully. अभी आप यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पे एक रिपोर्ट है Deleted Record Log, यहाँ पे शो करेंगे तो एट लास्ट हमने जो भी डिलीट किया 20 तारीख को दोपहर को 3:32 को आइटम मास्टर आइटम का नाम था टेस्ट 11, कौन से यूजर ने किया हुआ गया। इसके अलावा कोई बिल अगर आप डिलीट करते हो तो उसका भी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन आ जाता है कि कौन सी तारीख को डिलीट हुआ था। यहाँ पे उसका नंबर आ गया कि ए बाईस नंबर का बिल था, ये डेट था, ये पार्टी का नाम था। इसको अगर आप यहाँ पे डबल क्लिक करोगे तो उसका डिस्क्रिप्शन भी आ जाएगा कि ये डेट था, ये पार्टी का नाम था, उसमें से कौन सी आइटम थी, क्या क्वांटिटी और रेट था, क्या डिस्काउंट दिया था, क्या जीएसटी था, नेट टोटल क्या था, सब आ गया। ये चीज़ आपको कई बार ऐसे भी काम आता है, कई बार आपसे बिल गलती से डिलीट हो गया हो और जाने के बाद हमको लगता है अगर यार डिलीट हो गया, अभी वापस डेटा एंट्री करनी पड़ेगी, तो डेटा एंट्री में हमने क्या एंटर किया था वो आप यहाँ आके देख सकते हो। यहाँ पे जस्ट इसको सेलेक्ट करो, इसको कॉपी कर लो और आप इसका नया वाउचर दोबारा क्रिएट कर सकते हो। तो ये दो यूजफुल रिपोर्ट हैं, Deleted Record Log और transaction audit log. So friends, I hope आपको ये पूरा फंक्शन आसानी से समझ में आ गया होगा। फिर भी आपके कोई डाउट या क्वेरीज हो तो प्लीज़ हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। Thank you for watching this video. Have a good day.